हिमाचल प्रदेश की सेव बागवानों के लिए प्रदेश सरकार ने बड़ी रहत दी है सरकार ने किलो के हिसाब से सेव खरीदने का निर ने लिया है आने वाले सेव सीजन में बागवान किलो के हिसाब से अपना सेव बेच सकेंगे सरकार ने बागवानों की इस लब में इतमांग को मान लिया है सेब की खरीदारी समित कई बिंदों को लेकर सरकार ने सरकुलर जारी कर दिया है बता दे कि बागवान संगठन पिछले काफी समय से सरकार से किलो के हिसाब से सेब खरीदने की मांग कर रहे थे मुख्यमंद्री सुक्षिंदर सिंग सुक्षू ने भी बागवानों से वादा किया था कि उनको उनकी फसल की सरकार उचित दाम देगी और उन्हें नुकसान से बचाएगी और ये वादा अब पूरा हो गया है बागवानों को नुकसान से बचाने के लिए सरकार ने विवस्था की है कि पेटी में 24 किलो से ज़्यादा की मातरा में सेब नहीं बेचा जाएगा अगर कोई इस से ज़्यादा मातरा में सेब बेचता मिलता है तो उसके खिलाफ APMC Act के तहट कारवाई की जाएगी इसी शर्त के साथ अब लोगों को लाइसेंस दिया जाएगा और उनके लाइसेंस को रिनियू किया जाएगा बागवानों को इस ठगी से बचाने के लिए सरकार ने आने वाले सेब सीजन में किलो के हिसाब से सेब बेचने का फैसला लिया है APMC को सुनेशित करने के लिए कह दिया गया है कि जो मारकेड यार्ड में वेट मेशीन रखी जाएगी वो नाप तोल एक्ट के तहट रखी गई हो शिमला में जो Apple होता है सेव होता है उसके लिए हमने पीछे कहा था कि हम Universal Cartel Box की तरब भी देखेंगे और किसान को नुकसान ना हो बागबान को नुकसान ना हो तो Apple Growers है उनको नुकसान नो उस दिरिष्टी से हमारे होटी कल्चर मिनिस्टर और रोई ठाको जी ने उसको स्टडी किया और स्टडी करने के बाद ये पाया है कि किसानों का जो एपल का जिसमें एपल भरा जाता है बॉक्स होता है वो कई बार 24 किलो का होता है, कई बार 28 किलो का होता है, लेकिन वो पेटी के रेट के साब से उसका प्राइस मिलता है अब जो पेटी के रेट के साब से प्राइस मिलता है, कि ये पेटी है, इसका प्राइस हो गया कि 900 पे पेटी गई जी, 1000 पे पेटी गई, कितने किलो सेव है, वो चाह 30 किलो ही है, उस द्रिश्टीगत हमारी सरकार ने बागबानों के हित के लिए काफी सोच विचार किया, और जो जगत सिंग नेगी जी हमारे वर्टी कल्चर मिनिस्टर है, हमने ये फैंसला किया, जितने बागबान है हमारे परदेश में चाहिए, वो एपल ग्रोवर्स है, या और भी बागबान है, कि जो भी वेट के हिसाब से, जो भी हमारे किसान होंगे, हम वेट के हिसाब से, पर किलो के हिसाब से, उसका रेट इताय करेंगे, ये फैंसला हमारा आज हुआ है, ये बागबा बचारे गौह में 30 किलो की पेटी बरके दे देते थे 25 किलो की पेटी बरके दे देते थे इस दिरिश्टी कौन से आज हमने बागवानों के हित में ये फैसला किया कि पहले तो युनिवर्सल काटन वॉक्स के बारे में पता करेंगे कि इतनी जल्दी उपलब्द हो सकता कि नह हम लागू कर दिया है कि जो अगला जो वारा एपल का सेफ सीजन होगा उसमें हम बीट के हिसाब से कीमत कोई तैक करेंगे